फ्रेंड्स, आज की रेसिपी मैं यकीन के साथ कहती हूँ कि ये आप देखते ही ज़रूर बनाएंगे। इतनी ये अच्छी मज़ेदार रेसिपी बनी है और इसके साथ जो चटनी बनाई है मैंने वो तो बहुत ही यूनिक है और एकदम चटपटी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए लिए हैं मैंने बैंगन, छः सात बैंगन ले लिए छोटे वाले, इसकी जगह पे आप बड़े बैंगन भी ले सकते हैं। और इनके मैं ये कांटे थोड़े जो कांटे रहते हैं ना बैंगन में, वो निकाल दूंगी सब बैंगन के। मैंने धो के साफ़ करके लिए हैं इन्हें। तो ये मैं इनके कांटे निकाल रही हूँ, तो सब बैंगन के ऐसे ही कांटे निकाल देना। और इन्हें बीच में से कट मारना है, दो कट मारना है। देखिए, क्योंकि इनमें कीड़े रहते हैं, कभी भी हम बैंगन या भिंडी ऐसे बनाते हैं तो उन्हें देख लेना चाहिए, नहीं तो उनमें कीड़े रहते हैं, वो भी साथ में पक जाएंगे। तो मैंने कढ़ाई में पानी उबलने के लिए रख दिया था, उसमें ये सब बैंगन मैंने डाल दिए हैं कढ़ाई में और इन्हें अच्छे से पका लेना है, से मतलब उबल जाना चाहिए, इनके छिलटे निकले इतना इन्हें पका लेना है। तो ये मैंने इन्हें सेक लिया, उबाल लिया है अच्छे से और मैं एक बाउल में इसे इन्हें सबको निकाल रही हूँ। थोड़ा जल्दी में हूँ तो मैं इनमें एकदम ठंडा पानी डालूँगी फ्रिज का, ताकि ये जल्दी ठंडे हो जाए और जो भी इनमें छोटे पतले से छिलके रहते हैं ऊपर, वो छिलके निकल जाए अच्छे से। तो मैंने इन्हें ठंडा कर लिया है एकदम अच्छे से और मैं हाथ से चाकू से इनके छिलके निकालूंगी थोड़े से। तो एकदम पतले पतले छिलके रहते हैं छोटे बैंगन में, ज़्यादा जाड़े नहीं रहते। बड़े बैंगन में जैसे निकलते वैसे इसमें नहीं निकलते हैं। और ये अच्छे से बॉईल हो गए हैं, इसके लिए इनके छिलके बहुत इजीली निकल जाते हैं। या चाकू से भी आप ऊपर से हल्का हल्का छील सकते हैं इन्हें, जैसे देखिए मैं छील रही हूँ वैसा एकदम पतली परत निकलती है, ज़्यादा नहीं। और फिर खोल के भी देख लेना है कहीं और हमने रख नहीं दिया है कोई कीड़ा वीड़ा। तो ये मैंने सब बैंगन छील लिए हैं। अभी देखिए इन्हें मैं कट कर रही हूँ, बहुत इजीली ये कट हो जाते हैं। तो इनके एकदम बारीक बारीक पीस कर लेना है सब बैंगन के। तो ये सब बैंगन के मैंने अच्छे से पीस कर लिए और मैं चाकू से और इन्हें थोड़ा सा कट कर रही हूँ, जो बड़े बड़े पीस रहेंगे वो भी अच्छे से कट हो जाएंगे। तो ये सब बैंगन के कट कर लिए, ज़्यादा इसमें पानी नहीं रहे, खाली बस इतना ध्यान रखना है कि ज़्यादा पानी नहीं रहना चाहिए इसमें। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटी हुई प्याज, ये लहसुन डाल रही हूँ, इन्हें भी मैंने कट करके डाला है, इन्हें मैंने कूट के नहीं डाला है। और हरी मिर्ची डाल रही हूँ, तो हरी मिर्ची आप कम ज़्यादा जितना आप खाते हैं उस हिसाब से डालिएगा। और ये मैंने डाल दी है हरा धनिया, थोड़ी सी हल्दी डाली है और एक चम्मच मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, ज़्यादा मैं कुछ भी नहीं डाल रही हूँ इसमें। और ये अजवाइन है जो मैंने हाथ से इसे थोड़ा सा मसल लिया था, वो मैंने डाल दिया है। और अब इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है, तो चम्मच से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ, मसल मसल के इसको मिक्स कर लेना है। थोड़े से इसके पीस रह जाते हैं तो वो चलेगा, लेकिन इन्हें मिक्स करना है सब वेजिटेबल्स और ये जो जितना भी हमने मसाला बनाया है एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। तो मैं चम्मच से ही इसे मसल रही हूँ। अब इसमें मैं डाल रही हूँ बेसन, जो इसका स्वाद चार गुना बढ़ा देगा, तो बेसन इसमें ज़रूरी है बाइंडिंग के लिए। और एक चम्मच में अब इसमें नमक डाल रही हूँ, पहले मैंने नमक नहीं डाला था।
और अब मैं इसमें डाल रही हूँ चावल का आटा एक चम्मच, जिससे हमारा ये जो हम बनाएंगे रेसिपी वो थोड़ी क्रिस्पी बनेगी। और ये मैं डाल रही हूँ सौंफ, इसे मैंने थोड़ा सा कूट लिया था। और इसे अच्छे से हाथ से मिक्स करेंगे बेसन को, चावल के आटे और नमक को। नमक आप टेस्ट करके डालिएगा, मैंने थोड़ा कम डाला है इसमें नमक, बाद में मुझे कम लगा था तो मैंने और डाला था। और अगर आपको लगे कि ये आटा गीला हो रहा है तो इसमें आप बेसन का आटा या फिर ये चन इसका चावल का आटा भी डाल सकते हैं। मुझे जितना ये गीला चाहिए था उतना ही मैंने बनाया है इसे। अभी मैंने एक गैस पे पैन रख दिया, गैस चालू कर दिया और एक बड़ी चम्मच में इसमें तेल डाल रही हूँ। तो ये तेल डाल दिया और चारों तरफ इसे अच्छे से फैला देंगे पैन में और हाथ से ये थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेंगे उसका और इस पे हम टिक्की जैसा रखते जाएंगे, बनाते जाएंगे। आप चाहे तो इसके भजिए भी बना सकते हैं, लेकिन मैं टिक्की बना रही हूँ, ज़्यादा ऑयल में फ्राई नहीं कर रही हूँ, मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ। तो ये मैंने चारों रख दी है, एक नीचे का इसका पार्ट सीख जाए अच्छे से तो इन्हें पलटना है। तो ये नीचे के अच्छे से सीख गए हैं फ्रेंड्स। ये बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, आप इसे देखेंगे, पूरा वीडियो देखिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा, बहुत टेस्टी लगते हैं ये। बच्चे बैंगन नहीं खाते या जो भी इंसान बैंगन नहीं खाता है वो ज़रूर ये नाश्ता बनाएंगे आप, तो उनको पता भी नहीं चलेगा कि ये बैंगन का नाश्ता बना है, इतना अच्छा ये नाश्ता बनेगा। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार। और ये चटनी जो मैं बना रही हूँ तो बहुत टेस्टी रहती है। तो दो मैंने काश्मीरी लाल मिर्च ली है और तीन मैंने तीखी वाली मिर्ची ली है। इन्हें मैंने दो घंटा गर्म पानी में गला दिया था। और लहसुन ले लिया है मैं आठ दस कली, थोड़ा सा हरा धनिया ले लिया है और नमक डाल दिया है मैंने। थोड़ा सा पानी डाल के इन्हें दरदरा पीस लेंगे। तो ये चटनी बहुत बहुत ज़्यादा चटपटी बनती है फ्रेंड्स, इसके साथ यही चटनी खाई जाती है। ये मैंने पीस लिया है और एक बाउल में मैं निकाल रही हूँ, इसे साइड में रख दूँगी अभी। और जो पैन में हमने ये डाल के रखे थे ना टिक्की, वो सब मैं इसमें निकाल लूँगी। अभी दो मैं उसमें डालूँगी। अभी चटनी को एकदम चटपटा बनाने के लिए इसमें मैं नींबू का रस डाल रही हूँ, इसी से चटनी का टेस्ट ज़्यादा बढ़ता है। ऐसे ही ये चटनी को खाई जाती है। तो ये चटनी मैंने बना ली है, इसे रखेंगे साइड में। ये देखिए आपका नाश्ता बनके रेडी है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा चटपटा बनता है ये नाश्ता। तो ये ठंड के मौसम में आप ज़रूर बनाइएगा और मुझे सपोर्ट कीजिएगा। अगर ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि रोज़ ही ऐसी नई नई और यूनिक रेसिपी के वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आ सकूं। तो कल फिर आती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।